का वो था कि भाई शत्रु का दिल जीतना ही असली जीत होती है। तो जिस तरह से अयूब खान को उन्होंने एक तरह से उस अयूब खान पे जादू सा चल गया था कुछ एक, और वो जब वहाँ पे अचानक मृत्यु हो गई शास्त्री जी की तो कंधा दिया उन्होंने शास्त्री जी को कुसी जिन के साथ। तो आ, क्या कहते हैं आप, वो उन्होंने मृत्यु में भी अपने गुरु का जो विजन है उसको चरितार्थ कर दिखाया। सर एक ये जो उनका व्यक्तित्व था, एक न, सौम्यता हमेशा शक्ल पे, दिखाई देती थी। उसकी वजह क्या थी? एक आंतरिक शांति, क्या वो एक गांधीवाद का प्रतीकात्मक है?
जो शास्त्री जी का बचपन रहा, जैसे हमारी दादी बताती थी, जिस प्रकार से उन्होंने अपने बचपन को व्यतीत किया, फिर उसके बाद आकर जैसे जैसे वो बड़े हुए और स्वतंत्रता संग्राम एक सेनानी के रूप में उन्होंने अपनी भूमिका निभाई, मतलब गांधी जी के एक आह्वान पर उन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ी और फ्रीडम स्ट्रगल में जुड़ गए। कई बार जेल गए, वर्षों तक वो जेल में रहे, लेकिन उन्होंने इस दौरान अपने व्यक्तित्व को बड़ा ही सरल बना के रखा। उन्होंने कहीं पर भी कुछ नहीं किया। और मेरा ये मानना है कि जब वो प्रधानमंत्री भी बने तब भी वो जो किसान, जो लोग जाते थे, एक बार नेहरू जी के पास जाते थे तो उनको थोड़ा सा घबराहट होती थी मिलने में, लेकिन शास्त्री जी के यहाँ मुझे याद है दस जनपद पर जिस तरह से लोग घुस के आते थे अंदर, कोई सिक्योरिटी वगैरह उस समय इतनी ज़्यादा नहीं होती थी और धड़ाधड़ लोग आ जाते थे। तो एक किसान से पूछा एक व्यक्ति ने कि भाई ऐसा क्यों है? वो कह रही हमारे बीच का व्यक्ति है, हमारा अपना है। तो वो जो एक उनका एक जो व्यक्तित्व था वो सबको बड़ा ही मन मोह लेता था सबका और सबको सबको आकर्षित करता था। और शास्त्री जी इसीलिए कुछ ही समय रहे प्रधानमंत्री, लेकिन उन्होंने एक छाप आज भी देश के कोने-कोने में, आप गांव-गांव में चले जाइए, आज भी लोगों के मन में शास्त्री जी की वो सरलता, सादगी, ईमानदारी का व्यक्तित्व जो है और जो एक मानवता उनके प्रति मन में जो झलकती थी, उनके व्यक्तित्व से झलकती थी, आज भी वो है शास्त्री जी का मौजूद। और मैं तो ये भी कहूँगा, एक शब्द और कहूँगा, इसमें ऐड करूँगा, जोड़ूंगा कि आज भी लोग कहते हैं भले ही शारीरिक रूप से शास्त्री जी हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनके आदर्श, उनके विचार आज भी हमारे बीच जीवित हैं और उसको अपनाकर हमें आगे बढ़ना है।